राष्ट्रीय आय वाले चैप्टर में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का यूज़ होता है वो है Factor Cost और Market Price, यानी एफसी और mp। ये अक्सर आपको जो भी छोटे-छोटे शॉर्ट फॉर्म्स होंगे उनमें देखने को मिलेगा, जैसे एन एन पी एफ सी यानी net national product at factor cost, N N P M P net national product of market price. तो साधन लागत यानी Factor Cost और बाज़ार कीमत यानी Market Price को समझना राष्ट्रीय आय को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम नौमान है और आप देख रहे हैं एस एस smartstudy। साधन लागत उत्पादन के साधनों को उत्पादन प्रक्रिया में उनके योगदान के बदले में दी जाने वाली राशि। पिछली वीडियोस में हमने चर्चा की थी उत्पादन के साधन कितने होते हैं, चार। कौन-कौन से? भूमि, पूंजी, श्रम और उद्यम यानी एंटरप्रेन्योर। ठीक है, तो इनके काम के बदले में जो राशि दी जाती है उसको साधन लागत कहते हैं। अब इसे हम और अच्छे से समझते हैं। मान लो कोई वस्तु है जो पचास रुपए में बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल फर्म से पचास रुपए में बनकर तैयार हुई है, तो वो उस वस्तु की Factor Cost होगी यानी कि साधन लागत। अब जो ये पचास रुपए की वस्तु बनी है इसमें भूमि का भी यूज़ किया गया था, इसमें पूंजी भी लगी होगी जब ये वस्तु बन सकी, इसमें उद्यमी भी होगा, इसमें कोई श्रम भी लगा होगा, जब ये काम हुआ तभी वस्तु बनी। तो जो ये टोटल कॉस्ट आया फिफ्टी, ये फिफ्टी कॉस्ट किसको दे दिया जाता है? उत्पादन के साधनों को। ये पचास रुपये किसको दे दिए गए? उत्पादन के साधनों को, भाई तुमने काम किया है, ये Factor Cost है। तो एक वस्तु का Factor Cost मान लो ये फिफ्टी है। ठीक है, नेक्स्ट बाज़ार कीमत। बाज़ार कीमत वह कीमत है जिस पर उत्पाद बाज़ार में बिकता है। दोस्तों याद करो पिछली वीडियो में हमने शुद्ध अप्रत्यक्ष कर के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने अप्रत्यक्ष कर के बारे में जाना था। अप्रत्यक्ष कर सरकार लगाती है किस पर? वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन पर। ठीक है, तो बाजार कीमत वह कीमत होती है जिस पर उत्पाद बाजार में बिकता है। अभी जो एग्जाम्पल लिया कि फिफ्टी रुपये की कोई वस्तु बनी है, अब जब वो बाजार में आती है उस पर कुछ टैक्स लगाती है गवर्नमेंट। अभी जो हमने एग्जाम्पल लिया था उसी को देखते हैं। पचास रुपये की कोई वस्तु थी, अब जब वो बाज़ार में आती है तो सरकार उस पर कुछ टैक्स लगाती है। मान लो दस परसेंट टैक्स इस वस्तु पर लगाया गया, तो पचास का दस परसेंट कितना हुआ? पाँच। अब ये वस्तु बाज़ार में आते आते कितने की हो गई? फिफ्टी फाइव की, यानी पचपन रुपये की हो गई। अब हमें यही समझना है कि साधन लागत क्या होती है तो साधन लागत क्या होती है? जिस लागत पर उत्पाद बना है, कोई उत्पाद सौ की लागत पर बना है तो वो सौ उसकी साधन लागत होगी, कोई दो सौ की लागत पर बना है दो सौ होगी। अब जो बाज़ार में आती है वो साधन लागत नहीं होती, वो बाज़ार कीमत होती है। आप जैसे सब्जियां लेने जाते हैं, सब्जियां तो बहुत सस्ती उगती हैं जब किसान के यहाँ से, आपने कई बार ये न्यूज़ सुनी होगी कि इतनी इतनी सस्ती सस्ती सब्जियां फेंकी जा रही हैं, प्याज इतनी सस्ती हो गई है। आपने कई बार न्यूज़ देखी होगी ये कि प्याज इतनी सस्ती हो गई, लेकिन क्या बाज़ार में आके भी हमें उतनी सस्ती मिल पाती है? नहीं मिलती। उस पर कुछ टैक्स लगते हैं, कुछ अलग से जो बेचने वाले होते हैं उन्हें भी कमाना होता है, सब चीज़ें हैं। तो जो टैक्स लगते हैं, जब टैक्स लग जाता है तो क्या होता है, mp हो जाता है। टैक्स नहीं लगा होता है तो क्या होता है, साधन लागत। अब राष्ट्रीय आय में एक चीज़ आती है कि एफसी से mp पे चेंज करो, यानी कि साधन लागत से बाज़ार कीमत में बदलो, Factor Cost से Market Price. अब देखिए, जब Factor Cost से Market Price पर जाएंगे तो Market Price पर जाने के लिए क्या अभी हमने देखा कि अप्रत्यक्ष कर लग जाते हैं, लेकिन हमने पिछली वीडियो में देखा था जिसमें हमने शुद्ध अप्रत्यक्ष कर के बारे में पढ़ा था कि शुद्ध अप्रत्यक्ष कर में दोनों शामिल होते हैं, अप्रत्यक्ष कर और आर्थिक साधन, क्योंकि सरकार सिर्फ अप्रत्यक्ष कर नहीं लगाती है, साथ ही वो क्या देती है, सब्सिडी देती है। तो हम क्या करेंगे, जब साधन लागत से बाज़ार कीमत पर कोई वस्तु जाती है तो हम उस दौरान एनआईटी यानी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर को प्लस कर देते हैं। एफसी से mp पर जाने के लिए क्या करते हैं, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर को प्लस कर देते हैं। अब अगर mp से एफसी में बदलने के लिए आ जाता है, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे। अब जैसे हमने जो एग्जांपल लिया था, फिफ्टी फाइव रुपीज़ की कोई वस्तु है, उस पर कितना टैक्स लगा था, पाँच परसेंट यानी पाँच रुपये का। तो वो Factor Cost पर कितने की थी, पचास रुपये की थी। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे, जो कर लगाए गए थे शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, उनको माइनस कर दिया जाएगा। इसे फिर से समझ लिए एक बार, जब हम एफसी से mp पर जाते हैं तो शुद्ध अप्रत्यक्ष कर को प्लस करते हैं और mp से एफसी पर जाते हैं तो शुद्ध अप्रत्यक्ष कर को यानी एनआईटी को माइनस करते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आगे का नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल एस एस smartstudy को सब्सक्राइब करें।